नमस्का दोस्तों मैं सनी शर्मा फिर से हाजर अपने चैनल सनी नाथ पर स्वागत करता हूं सभी वावन का आज मैं फिर से हाजर आएकर नहीं जानकरिक साथ हर दुख से शांती दिलाता है ख्वाजा जी का बेड़ा जब किसी विपत्ती का उत्तर नहीं मिलता है उस वक्त हाजरत ख्वाजा साव के नाम का बेड़ा दे कर आप लोग अपने उपर लगे हुए दोशों, बंदनों, तांतरी किर्याओं, शिरीरिक दुख तकलीफ, संक्टों यहां तक की बंदन के रास्ते को भी काटने की शम्ता रखते हैं, हजरत ख्वाजा साव एवं आपके कारेव सुकम करते हैं, बेड़ा देने का एक सालिका होता है, बेड़ा देने के लिए बेड़ा बनाना पड़ता है, उसमें आपको मिठे चावल रखने पड़ते हैं, चो मुखिया दीपक लगता है, इत्र का छिरकाब, दो अलाव दो लोंग दो इलैची है उसके इलावा एक सिगरेट रहता है और लड़ू या पतासे और पान रहता है बाकी की इसके अलावा कोई अधर समान डालना चाहते हैं वो आपकी शम्ता के अपने पर करता है चैनल को सब्सक्राइब करना गुरू गोर्फनाथ के नाम का मेर अधर आपने जला देना शिगर जला के अपने पेड़ा सिर से साथ बार सीधा गौवार अपने प्रहेज नहीं देना यह कि रहा आप किसी वीग गुरू बार को कर सकते हैं शुक्रपक्ष का पहला गुरू बार ही लेना है अध्या पांच गूर लगातार आपको करना ब्रह्म चारे का परहेज मास मद्रा से परहेज प्राय इस तरीके पाथ जाने से प्रहेज अपनी बाइफ या अपने जो भी आपका सिस्टम है अगर अनमैरीड हो इन सबी चिज्जों का आपको ध्यान लखना है और दूसरी बात किसी मर्गट में नहीं जाना है और शादी करें साथ में आपको फर्क एवं रिजल्ट जरूर दिखेगा बेड़ा देने से पहले कुछ मंतर एवं कलाम पड़े जाते हैं बेड़ा देने से पहले उन मंतरों को जागरित एवं सिध जरूर कर ले बेड़ा देने की पूरी प्रकिरे आप किसी गुरू से दिक्षित होक और खौजा साब की इवादत करके मंतर को सिद करके फिर बेड़ा दें तो आपको उसका रिजल्ट और फास्ट मिलेगा जो काम पांच बेड़ों में बनना वो हो सकता कि बेड़ा छोनने के दो गंटे से लेके बतर गंटों के बीच बीतर ही आपको उसका उत्तर मिल जाए और